सभी प्यारे साथियों को नमस्कार। तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ, मस्त और जबरदस्त होंगे और अपनी प्रिपरेशन बहुत शानदार तरीके से कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम UP GK की डेली डोज के तहत प्यारे बच्चों आज जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो है उत्तर प्रदेश के प्रमुख संग्रहालय। यहां से कई बार एग्जाम में प्रश्न बन जाता है, एक छोटा सा टॉपिक है लेकिन एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज मैं आपको बता दूं कि यह आप क्लास जो देख रहे हैं ये रिकॉर्डेड क्लास है, क्योंकि बच्चों 8 तारीख यानी कि 8 मार्च को मेरे दादाजी की अरस्ती है, मुझे वहां जाना पड़ा, जिसके कारण मैंने सोचा कि बच्चों की पढ़ाई बाधित ना हो तो एक छोटी सी वीडियो, एक छोटा सा टॉपिक जिसे बच्चे रिवाइज कर लें और उनकी मतलब डेली का जो आपका एक रिदम है वो बिगड़े ना, इसलिए मैं आपको ये रिकॉर्ड करके जा रहा हूं आज 7 तारीख में। तो इसे आप देखिएगा, मुद्दा एक ही है, मैं लाइव पढ़ाऊं या फिर इसे रिकॉर्ड करके जाऊं। छोटा सा टॉपिक है, महत्वपूर्ण टॉपिक है। मैं लगभग 20 संग्रहालय आज आपको बताऊंगा और ये 20 संग्रहालय बहुत महत्वपूर्ण है। और प्यारे बच्चों, यहां से कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया जाता है और सरल तरीके से इन्हें समझने की कोशिश करेंगे और फिर इनके लास्ट में क्वेश्चंस भी कर लेंगे, जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट भी बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए। तो एक बार जल्दी से जुड़ जाएंगे सभी प्यारे साथी इस सेशन के साथ, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, अगर मैं बात करूं उत्तर प्रदेश के संग्रहालय, संग्रहालय बोलते हैं म्यूजियम के लिए, तो उत्तर प्रदेश में बहुत सारे संग्रहालय हैं अलग-अलग, लेकिन जो महत्वपूर्ण संग्रहालय हैं उनके विषय में हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर मैं बात करूं बच्चों उत्तर प्रदेश के अंदर जो सबसे महत्वपूर्ण संग्रहालय है उसका नाम है राजकीय संग्रहालय लखनऊ। इसकी स्थापना अठारह में हुई थी। कब हुई थी बेटा? अठारह में इसे स्थापित किया गया। ये उत्तर प्रदेश का सबसे प्राचीन तथा सबसे बड़ा संग्रहालय, सबसे पुराना भी यही है राजकीय संग्रहालय लखनऊ, और सबसे प्यारे बच्चों प्राचीन भी यही है और बड़ा भी यही है। मलिक मोहम्मद जायसी की रचना जो है बेटा, जिसका नाम पद्मावत है, उसे कहां पर रखा गया है? तो राजकीय संग्रहालय लखनऊ के अंदर ही इसे शामिल यानी कि रखा गया है इस म्यूजियम के अंदर। तो इतनी चीज याद रखोगे तो ये पहला संग्रहालय हुआ आपका राजकीय संग्रहालय लखनऊ, जो ये उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना है। आगे बात करें राजकीय संग्रहालय झांसी, तो एक राजकीय संग्रहालय झांसी में भी है जिसकी स्थापना 1978 में हुई। हालांकि इसकी स्थापना आप याद कर लेना, बाकी की स्थापनाएं कभी पूछी नहीं जाती हैं, तो स्थापना पर यह वर्ष याद करके माथापच्ची करने की आपको इतनी आवश्यकता है नहीं, ठीक है। हालांकि मैंने लिखा हुआ है, कुछ बच्चे कहते हैं गुरुजी बता दो, तो यहां लिखा हुआ है सारा, अगर आप चाहो तो इसे याद कर सकते हो, नहीं तो ना भी करो तो चल जाएगा, सिर्फ लखनऊ वाला याद कर लेना। राजकीय संग्रहालय मथुरा, मथुरा के अंदर प्यारे बच्चों एक राजकीय संग्रहालय जिसकी स्थापना अठारह सौ चौहत्तर में हुई थी। प्यारे बच्चों राजकीय बौद्ध संग्रहालय बच्चों गोरखपुर के अंदर, तो बच्चों जिसकी स्थापना 1988 में हुई। तो राजकीय बौद्ध संग्रहालय दो हैं, एक तो गोरखपुर के अंदर है और एक बेटा राजकीय बौद्ध संग्रहालय आपका कहां है? कुशीनगर के अंदर, जो उन्नीस सौ में स्थापित हुआ। तो राजकीय बौद्ध संग्रहालय दो जगह के याद रखना, एक गोरखपुर का, एक कुशीनगर का। डिपेंड करेगा ऑप्शन में कि कौन सा ऑप्शन आपके एग्जामिनर ने आपको एग्जाम में दिया है, ठीक है। आगे बात करें लोक कला संग्रहालय कहाँ है बेटा, तो लोक कला संग्रहालय ये भी लखनऊ के अंदर है, 1989 में इसे स्टैब्लिश किया गया, स्थापित किया गया, याद रखोगे। चलो बहुत शानदार। आगे बात करें प्यारे बच्चों, अगला आता है राजकीय पुरातत्व संग्रहालय। तो राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कहाँ है? कन्नौज के अंदर है, उन्नीस सौ छियानवे में स्थापित हुआ। राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय मेरठ के अंदर, ये इंपोर्टेंट है, याद रखिएगा। इंपोर्टेंट तो हालांकि मैंने सारे रखे हैं, जो इंपोर्टेंट है वही इस क्लास में आपके सामने डिस्कस किए जा रहे हैं। लेकिन बच्चों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहां से स्टार्ट हुई थी? मेरठ से। तो स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी हुई चीजों को कहां रखा गया है? राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय मेरठ के अंदर। आगे बात करें राजकीय जैन संग्रहालय मथुरा, वेरी इंपोर्टेंट, कई बार पूछा गया है तो याद रखिएगा। जैन संग्रहालय कहां है? मथुरा के अंदर है, दो हज़ार तीन में स्टैब्लिश किया गया। बच्चों ये बी आर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर संग्रहालय रामपुर में है, ये भी महत्वपूर्ण है। इसे बी आर अंबेडकर संग्रहालय और पुस्तकालय के नाम से जाना जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश के रामपुर के अंदर स्थित है। इसकी स्थापना दो हज़ार चार में हुई, ठीक है ना भाई। आगे बात करूं प्यारे बच्चों आपसे, यहां अगला है आप राजकीय पुरातत्व संग्रहालय सिद्धार्थनगर, ये निर्माणाधीन है, इसका कंस्ट्रक्शन का काम अभी चल रहा है। और इंपोर्टेंट एक बेटा जिसे बीएचयू परिसर के अंदर स्थित है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के अंदर, जिसका नाम है भारत कला भवन। तो भारत कला भवन संग्रहालय पेपर में कई बार पूछा जा चुका है। तो भारत कला भवन संग्रहालय बीएचयू परिसर बनारस वाराणसी के अंदर स्थित है। इसकी स्थापना नाइनटीन ट्वेंटी, उन्नीस सौ बीस के अंदर हुई थी, ठीक है ना। तो याद रखोगे भारत कला भवन कहां है? तो बच्चों बीएचयू परिसर में, ठीक है। आगे बात करें बच्चों राम कथा संग्रहालय बहुत इंपोर्टेंट है। राम जी का जन्म कहां हुआ? अयोध्या के अंदर। तो राम कथा संग्रहालय भी कहां है? अयोध्या के अंदर है बच्चों। तो राम कथा संग्रहालय अयोध्या में उन्नीस सौ अठासी में स्थापित हुआ था। प्यारे बच्चों बात क्लियर होगी यहां तक आपकी जो बताई है। मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ के अंदर है, नाइनटीन फिफ्टी सेवन में स्थापित हुआ, यह भी महत्वपूर्ण है, पेपर में पूछा गया है। प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट संग्रहालय यानी कि हाइजीन इंस्टीट्यूट कहां है? लखनऊ के अंदर उन्नीस सौ अट्ठाईस में स्थापित हुआ। पेपर में कई बार आ चुका है कि प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट कहां पर है, लखनऊ आंसर मार के आना है और कहीं कुछ सोचना नहीं है, तो यह भी आपका महत्वपूर्ण हो जाता है। तो पंद्रह हो गए हैं, बीस पूरे करने हैं। सारनाथ संग्रहालय कहां है? वाराणसी के अंदर। यहां पर आप जानते हैं भगवान बुद्ध के द्वारा बेटा पहला उपदेश दिया गया था। आगे बात करें राहुल संग्रहालय गोरखपुर के अंदर है, उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित हुआ। ताज संग्रहालय ठीक है ना भाई। संग्रहालय, ताज संग्रहालय बच्चों कहाँ है? ताज संग्रहालय आगरा के अंदर है, ताजमहल भी आगरा में है तो ये भी यही है। लाल बहादुर शास्त्री स्मृति संग्रहालय रामनगर वाराणसी में स्थापित हुआ है 2018 में। रानी महल संग्रहालय झांसी के अंदर है, जहां रानी की जो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई से जुड़ी हुई चीजों को बच्चों इसमें संरक्षित रखा गया है, संरक्षित किया गया है। तो ये जो संग्रहालय आपने पढ़े 20 के 20, ये बहुत महत्वपूर्ण है। एक बार इन्हें रिवाइज कर लेते हैं, फिर इनसे जुड़े हुए कुछ प्रश्न कर लेते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि 15 से 20 मिनट का ही ये सेशन होता है। आज ये छोटा सेशन है थोड़ा, और दिन थोड़ा बड़ा होता है, आप जानते हैं, तो ज्यादा महत्वपूर्ण है पेपर के लिहाज से। तो राजकीय संग्रहालय लखनऊ उन्नीस सौ तिरसठ, प्राचीन उत्तर प्रदेश का और बड़ा संग्रहालय, मलिक मोहम्मद जायसी की रचना पद्मावत रखी गई है। राजकीय संग्रहालय झांसी उन्नीस सौ अठहत्तर, राजकीय संग्रहालय मथुरा उन्नीस सौ चौहत्तर, राजकीय बौद्ध संग्रहालय दो जगह हैं, गोरखपुर और बच्चों कुशीनगर में। लोक कला संग्रहालय लखनऊ के अंदर है, याद रखना है। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कन्नौज के अंदर है। राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय तो अठारह सौ सत्तावन क्रांति मेरठ, तो मेरठ याद रखना है। राजकीय जैन संग्रहालय मथुरा में, वेरी इंपोर्टेंट है। बी आर अंबेडकर संग्रहालय बच्चों रामपुर के अंदर। देखो जैन धर्म का संग्रहालय मथुरा में होने का एक और कारण है कि मथुरा के पास ऐसा मानो कि आगरा है, आगरा के पास बटेश्वर है, और बटेश्वर में जैन धर्म के जो बाईसवें गुरु है उनका जन्म माना जाता है, ठीक है, इस कारण से भी। राजकीय पुरातत्व संग्रहालय सिद्धार्थनगर निर्माणाधीन, भारत कला भवन वेरी इंपोर्टेंट, बीएचयू परिषद बनारस, अंतरराष्ट्रीय रामकथा संग्रहालय अयोध्या, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ, प्रांतीय हाइजीन इंस्टीट्यूट बेटा लखनऊ के अंदर, और प्यारे बच्चों सारनाथ संग्रहालय वाराणसी के अंदर, राहुल संग्रहालय गोरखपुर के अंदर, और बच्चों यहाँ ताज संग्रहालय आगरा के अंदर, लाल बहादुर शास्त्री स्मृति संग्रहालय रामनगर वाराणसी के अंदर, रानी महल संग्रहालय झांसी की रानी की चीजें रखी गई हैं झांसी के अंदर। तो ये 20 महत्वपूर्ण उत्तर प्रदेश के संग्रहालय हैं, म्यूजियम है, जिन्हें आपने पढ़ लिया है। अब प्यारे बच्चों इससे जुड़े हुए जो प्रश्न हैं उन्हें एक बार देख लेते हैं, ठीक है। जैसे कि पहला प्रश्न आता है, उत्तर प्रदेश के किस नगर में भारत का सबसे प्राचीन संग्रहालय स्थित है? कानपुर नगर के अंदर बेटा, मथुरा के अंदर, इलाहाबाद के अंदर, या फिर बच्चों लखनऊ के अंदर। आप जानते हैं अठारह सौ तिरसठ में स्थापित हुआ था राजकीय संग्रहालय, जो उत्तर प्रदेश का सबसे प्राचीन और बड़ा संग्रहालय है। ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के अंदर स्थित है बेटा। कहां स्थित है? लखनऊ के अंदर। जैन संग्रहालय कहां है राजकीय? मथुरा के अंदर स्थित है, ठीक है ना भाई। चलो बहुत शानदार। Doctor B R Ambedkar, Bhimrao Ambedkar संग्रहालय एवं पुस्तकालय कहां स्थित है?
अंबेडकर नगर में है, बहराइच में है, सिद्धार्थ नगर में है या फिर रामपुर के अंदर है? तो जल्दी से एक बार आंसर आना चाहिए सभी बच्चों का, करेक्ट आंसर क्या होगा? बहुत शानदार आंसर करते रहें, ऐसा ही माने कि मैं लाइव को देख रहा हूं। देख ये राजू, राजू बेटा बहुत कूटूंगा। तो बताएं एक बार सही आंसर क्या होगा। बहुत शानदार बच्चों, बच्चों सही आंसर क्या होगा? ये रामपुर के अंदर है डॉक्टर बी आर अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय, अभी पीछे बता के आपको आए हैं। उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन कहां स्थित है? भारत कला भवन संग्रहालय, तो बेटा आपको बताया था ये वाराणसी के अंदर है, लखनऊ के अंदर है, आगरा के अंदर है, कानपुर के अंदर है। आगरा में ताज संग्रहालय, लखनऊ में बच्चों आपका एक तो राजकीय संग्रहालय है, एक आपको मैंने और भी बताया है बाल संग्रहालय जो है, ठीक है, वो है वाराणसी के बीएचयू परिसर में। बीएचयू की स्थापना किसने की थी? मदन मोहन मालवीय ने। तो बीएचयू परिसर के अंदर स्थित है भारत कला भवन, जिसकी स्थापना नाइनटीन ट्वेंटी, उन्नीस सौ बीस में हुई। तो option number A is right answer, पहला ऑप्शन सही उत्तर हो जाता है। अगला प्रश्न, राजकीय बौद्ध संग्रहालय निम्नलिखित में से कहां स्थित है? कुशीनगर के अंदर बेटा, वाराणसी के अंदर, गौतम बुद्ध नगर के अंदर या फिर सोनभद्र के अंदर? राजकीय बौद्ध संग्रहालय, तो राजकीय बौद्ध संग्रहालय के लिए दो जगह याद करने को आपको मैंने कहा अभी पीछे, कौन कौन सी जगह? एक तो प्यारे बच्चों जो आपको ध्यान रखनी है गोरखपुर ध्यान रखना है, तो राजकीय बौद्ध संग्रहालय एक तो गोरखपुर में है और एक प्यारे बच्चों आपका कुशीनगर में है, ठीक है ना। और भगवान बुद्ध को निर्वाण भी कहां, महापरिनिर्वाण कहां प्राप्त हुआ था? कुशीनगर में। इनकी यहां लेटी हुई प्रतिमा भी स्थित है, ठीक है ना भाई। तो ये बात भी आपको क्या रखनी है, ध्यान रखनी है बच्चों। आगे बात करें, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय प्रदेश में कहां स्थित है? लखनऊ के अंदर है बेटा, प्रयागराज के अंदर है, गोरखपुर के अंदर है या फिर झांसी के अंदर है? तो गोरखपुर के अंदर मैं आपको बता चुका हूं अभी, ठीक है। और लखनऊ के अंदर आप जानते हैं कि एक राजकीय संग्रहालय और मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय, तो यहां पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। गोरखपुर के अंदर बच्चों आपके बौद्ध संग्रहालय हैं, झांसी के अंदर रानी महल संग्रहालय है। चलो जी, बहुत शानदार। आगे बात करें बच्चों, उत्तर प्रदेश में राम कथा संग्रहालय किस स्थान पर स्थित है? तो राम जी की कथा, राम कथा संग्रहालय लखनऊ में है, गोरखपुर में है या फिर अयोध्या फैजाबाद में या अल्मोड़ा में है। हालांकि अल्मोड़ा तो उत्तराखंड का है, तो डी ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो जाता है। तो बताएंगे एक बार सही उत्तर क्या होगा। बहुत शानदार, सभी बच्चों का आंसर आता हुआ जबरदस्त एकदम। तो प्यारे बच्चों, उत्तर प्रदेश के अंदर राम कथा संग्रहालय, भगवान राम की जन्मभूमि कहाँ है? अयोध्या के अंदर। तो अयोध्या के अंदर ही राम कथा संग्रहालय स्थित है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन राइट आंसर बेटा आपका हो जाता है।
आगे कह रहा है स्वतंत्रता संग्राम से जुड़े प्रसिद्ध रानी महल संग्रहालय निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? आगरा के अंदर, झांसी के अंदर, चित्तौड़गढ़ के अंदर या नई दिल्ली के अंदर? तो बेटा स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ा रानी महल संग्रहालय, आप जानते हैं कि यहां झांसी की रानी ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, ठीक है ना भाई। राज्य हड़प नीति के तहत झांसी को हड़प लिया गया था, आपको पता, अठारह सौ तिरपन में। तो प्यारे बच्चों यहीं से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को लीड किया और झांसी की रानी से जुड़ी हुई चीजों को रानी महल संग्रहालय झांसी के अंदर संरक्षित किया गया है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाता है, बी करेक्ट हो जाता है बेटा। ऑप्शन बी क्या हो जाता है, सही हो जाता है। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश में राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय यानी कि शहीद स्मारक निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थापित है? तो राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय जहां से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जहां से प्यारे बच्चों प्रारंभ हुई थी, उसी स्थान पर बच्चों स्वतंत्रता संग्राम से जुड़ी हुई अठारह सौ सत्तावन से जुड़ी हुई क्रांति की चीजों को संरक्षित रखा गया है। और ये कहां, चौरी चौरा तो बेटा गोरखपुर में, गंगा घाट पर भी नहीं, मथुरा में भी नहीं, कहां होगा? मेरठ करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? मेरठ इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। ठीक है भाई, चलो बहुत शानदार। आगे बेटा अंतिम प्रश्न है, अंतिम प्रश्न ये कह रहा है राजकीय जैन संग्रहालय कहां स्थित है? राजकीय जैन संग्रहालय वेरी इंपॉर्टेंट है, मथुरा के अंदर है, आगरा के अंदर है, वाराणसी के अंदर है या कौशाम्बी के अंदर है? इस प्रश्न का उत्तर आप सभी बच्चे मुझे प्यारे बच्चों आज की इस सेशन को खत्म होने के बाद कमेंट सेक्शन में बताओगे, जो कि बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर कहां बताने वाले हो आप मुझे? कमेंट सेक्शन के अंदर। तो सभी बच्चों से कहूंगा सभी बच्चे कमेंट सेक्शन में इस प्रश्न का उत्तर जरूर बताएं। और ये छोटी सी एक शानदार सी सेशन जिसके अंदर हमने उत्तर प्रदेश के संग्रहालयों को समझा है। प्यारे बच्चों, अगर आप यूपी के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आरओ एआरओ कोई भी एग्जाम, और अगर UP GK आपको पढ़ना है तो इसके बाहर कुछ नहीं जाने वाला है। बहुत सारे बच्चे कह रहे थे एजीटीए के लिए आपने नहीं सोचा है, तो एजीटीए में एग्रीकल्चर तो अभी पॉसिबल नहीं है करा पाना बच्चों, लेकिन UP GK का जो पोर्शन आता है 20 नंबर का, आप उसके लिए यहां से प्रिपरेशन कर सकते हैं। इससे आपको बहुत नहीं पूरी मदद मिलेगी। इसके बाहर बच्चों कुछ भी नहीं आता है, याद रखिएगा। कंप्लीट चीजें बहुत शानदार तरीके से यहां मैं सारी आपको करवा रहा हूं। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर आप सभी कमेंट सेक्शन में बताएंगे। जिस तरीके से मैं आपके लिए प्रतिबद्ध हूं कि अपनी चीजें समय से आपके लिए लेके आता हूं, आप भी लगातार अपनी प्रिपरेशन करते रहें। और प्यारे बच्चों, अगर आपको इन 60,000 पदों में अपना नाम चाहिए, अपनी वर्दी चाहिए, तो आपको उसके लिए लगातार मेहनत बच्चों करनी पड़ेगी। जब तक मेहनत नहीं करोगे काम नहीं चलने वाला है। तो इसलिए याद रखिएगा, लगातार मेहनत करते रहिएगा। जब तक मेहनत नहीं होगी काम नहीं चलेगा। इसीलिए सभी प्यारे बच्चों से कहूंगा कि आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे आगे कल की क्लास में।
ये क्लास आपके लिए कैसे मिली है रिकॉर्डेड, मैं जो आज करके जा रहा हूं वो आप कल आठ तारीख में देख रहे हैं। धन्यवाद, love you, take care, bye bye, बहुत सारा प्यार।